StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable.
Hello everyone, welcome to StudyIQ. So friends, let's start the discussion of gc leong. जो हम डिस्कशन कर रहे थे उसमें आज जानने की कोशिश करते हैं कि आज हमारे पास कौन सा चैप्टर है। The chapter का, चैप्टर का नाम होगा the temperate continental steppe type climate. Temperate continental steppe type climate. तो मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि जैसे कल हमने वेस्टर्न मार्जिन को डिस्कस किया था, वैसे ही थोड़ा इंटीरियर में पहुंचेंगे अगर हम, तो हमें मिलेगा टेम्परेट का कॉन्टिनेंटल टाइप। मतलब हम कॉन्टिनेंटल वर्ड का मतलब ही है कि हम कहीं ना कहीं वाटर बॉडी से काफी दूर जाने वाले हैं। अब एक चीज हमेशा याद रखना कि जब भी हम वाटर बॉडी से दूर जाएंगे उसका सिंपल सा मीनिंग, सिंपल सा सेंस ये होता है कि हमारी जो क्लाइमेटिक या टेम्परेचर एक्सट्रीमिटीज हैं वो बढ़ जाती हैं। मतलब फॉर एग्जाम्पल टेम्परेचर एक्सट्रीमिटी का मतलब विंटर टेम्परेचर काफी लो चला जाएगा, समर टेम्परेचर है वो भी काफी हाई चला जाएगा। ये डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो right at this place we can say कि we are going away from the Mediterranean region. अब मेडिटेरेनियन से दूर जाते हैं तो हमारे पास आते हैं टेम्परेट के ग्रासलैंड्स। टेम्परेट ग्रासलैंड मतलब यहाँ पे ट्री लेस ग्रासलैंड्स देखने को मिल जाते हैं। जैसा फिगर में देख पा रहे हो, यहाँ पे कोई भी ट्री नजर नहीं आ रहा, यहाँ पे सिर्फ सिर्फ क्या है आपकी ग्रासेस जो हैं वो देखने को मिल जाती हैं। अब देखो जैसा मैंने बोला कि टेम्परेचर काफी एक्सट्रीम हो जाता है, लेकिन अगर मैं आपको एक डायग्राम दिखाऊं, एक फिगर दिखाता हूं, यहाँ देखिए ये जो आपके ग्रासेस है स्टेपी टाइप, पोस्ताज हैं या पेरियरीज हैं, इसी तरीके से आपका पेम्पास हो सकते हैं, वाइल्ड हो सकते हैं और आपका डाउन्स हो सकते हैं। बट अब ये देखो जब आप सदर्न हेमिस्फीयर पे फोकस करोगे तो you will found southern hemisphere में तो वाटर बॉडी का डोमिनेंस है, इसलिए यहाँ पे जो टेम्परेचर एक्सट्रीमिटीज हैं वो उस लेवल पे नहीं होती जिस लेवल पे यहाँ पे दूसरे रीजन में मतलब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिल जाती है। बट स्टिल हम इसी कैटेगरी में इसको काउंट करते हैं और फिर हम उसको डिस्कस करते हैं। तो राइट there कॉन्टिनेंटलिटी का मतलब मोर अप्रोप्रिएट है northern hemisphere, but still southern hemisphere में भी कहीं ना कहीं कैरेक्टरिस्टिक्स शो होते हैं, इसलिए हम उसको भी इसी में काउंट करते हैं। तो अगर एक तो चीज इंपॉर्टेंट ये है कि आपको नेम याद रखने हैं, जैसे कि आपका जो सेंट्रल आपके यूरेशिया वाला पार्ट है उसमें ये ग्रासेस होते हैं स्टेपी टाइप ग्रासेस। ऐसे ही आपका हंगरी के अंदर पुस्ताज कहलाते हैं ये। ऐसे ही आपका जो मैक्सिको वाला पार्ट है या फिर ग्रेट लेक वाला पार्ट है जो, उसमें आपकी ये कहलाते हैं अमेरिका के अंदर पेरियरीज नॉर्थ अमेरिका में। साउथ की बात करेंगे तो ये ग्रासलैंड अर्जेंटीना में होते हैं, पेम्पास कहलाते हैं। एक डच वर्ड होता है वेल्ड, जो कि यहाँ पे यूज किया जाता है आपके अफ्रीका रीजन के अंदर। ये एक पर्टिकुलर ट्राइब थी जो माइग्रेट कर रही थी, इसलिए इसी ग्रासेस के लैंड में रहते थे ये, तो नाम दे दिया। और ऐसे ही आपका जो मोरे डार्लिंग बेसिन है वहां पे आपके जो ऑस्ट्रेलिया के अंदर ग्रासलैंड होते हैं उनको बोलते हैं डाउन्स। सो ये तो हुए लोकल नेम इन ग्रासलैंड्स के। अब बात करते हैं इनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, that spread आपको नजर आ रहा है जो आप आसानी से देख सकते हैं।
यहाँ के क्लाइमेट के बारे में बात करते हैं कि इस पर्टिकुलर एरिया में किस टाइप का क्लाइमेट जो है आपका वो देखने को मिल जाता है। तो टेम्परेचर की स्पेसिफिकली बात करूं अगर मैं, तो देखो आपको ये तो पता ही लग गया कि ये आपके एरियाज काफी दूर हैं वाटर बॉडी से। अब वाटर बॉडी होती है मॉडरेट क्लाइमेट पे, बट लैंडमास तो मॉडरेट नहीं होता ना। लैंडमास क्या होता है? लैंडमास क्लाइमेट की एक्सट्रीमिटी को शो करता है। या तो कोल्ड एरिया ज्यादा हो जाता है, मतलब टेम्परेचर काफी लो चला जाता है, या फिर आपका टेम्परेचर काफी हाई भी चला जाता है। तो मतलब ये डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिल जाता है। टेम्परेचर की जब मैं बात करता हूं तो मुझे यहाँ पे पता लगता है this is in the heart of the continent and that's why यहाँ पे क्या होगा, लिटिल मैरीटाइम इन्फ्लुएंस होगा। अब मैरीटाइम इन्फ्लुएंस जब कम होता है तो यहाँ पे मुझे देखने को मिलता है कि इस केस में आपके सदर्न हेमिस्फीयर में तो कोई ज़्यादा सीवियरिटी नहीं होती, लेकिन हाँ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर सीवियरिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। समर टेम्परेचर 66 फ़ारेनहाइट से भी ज़्यादा पहुंच जाता है और विंटर की अगर मैं बात करूं तो माइनस फोर डिग्री फ़ारेनहाइट से भी नीचे टेम्परेचर यहाँ चला जाता है। तो मतलब टेम्परेचर एक्सट्रीमिटीज यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है। डिप्रेशंस की बात करते हैं तो आपको पता ही है, देखो हाई प्रेशर कंडीशंस यहाँ पे एस्टेब्लिश होंगी तो प्रेसिपिटेशन खत्म हो जाएगा। लेकिन हाँ, क्योंकि कॉन्टिनेंट एरिया है, जब समर आती है तो उस टाइम पे आपका हीटिंग होती है। हीटिंग होगी तो डेफिनेटली समर में कन्वेक्शन रेनफॉल के चांसेस यहाँ पे बढ़ जाते हैं। एक और चीज यहाँ पे नजर आती है कि विंटर जो है वो फ्रीज होना शुरू हो जाती है, काफी फ्रीज विंटर देखने को मिलती है। और स्पेसिफिकली आपके किस एरिया के अंदर, रॉकीज वाले एरिया में, वहां पे एक लोकल विंड है चिनूक, जिसको कि स्नो ईटर के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये विंड है वार्म नेचर की। स्नो ईटर इसलिए बोलते हैं कि जो आपके ग्रासलैंड्स यहाँ पे दिखे थे आपको पैरियरीज के, ये टोटली फ्रीज्ड होते हैं। जब आपका चिनूक विंड यहाँ पे आता है तो ये क्या करता है, यहाँ पे स्नो को मेल्ट करता है, और स्नो मेल्ट होना ग्रासलैंड से काफी ज्यादा बेनिफिशियल होता है। इसलिए ये जो पैरियरीज हैं यहाँ पे आपकी एग्रीकल्चर कल्टीवेशन जो है वो पॉसिबल हो पाता है। तो स्नो ईटर जो चिनूक विंड है वो हमारे लिए काफी बेनिफिशियल होती है, ताकि ग्रेनरी जो है वो डेवलप हो पाती है बड़ी आसानी से। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज अगर मैं बात करूं इसके ऊपर तो वो आती है नेचुरल वेजिटेशन की। जी हाँ, जैसे टेम्परेचर की कंडीशन आपने देखी है, भाई टेम्परेचर में आपका काफी एक्सट्रीम टेम्परेचर है, मतलब समर टेम्परेचर भी काफी एक्सट्रीम है, विंटर टेम्परेचर भी काफी एक्सट्रीम है। उसके बाद आपका प्रेसिपिटेशन कंडीशंस की बात आती है। प्रेसिपिटेशन कंडीशन की जब मैं बात करता हूं तो मुझे यहाँ पे पता लगता है कि रेन जो है वो तो ऑब्वियसली लाइट होती है, लेकिन कन्वेक्शनल रेनफॉल ही देखने को मिल जाता है। अब सवाल आता है कि ठीक है, वेजिटेशन भी तो हमें पता होना चाहिए, क्योंकि टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन के बाद में इससे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो कोरिलेट करती है वो आती है आपकी वेजिटेशन की। तो डेफिनेटली हमें वेजिटेशन के ऊपर भी फोकस करने की रिक्वायरमेंट है कि एग्जैक्टली वेजिटेशन जो है वो किस टाइप का देखने को मिल जाता है।
तो नेचुरल वेजिटेशन की अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले क्योंकि ये ग्रासलैंड है, हम पढ़ी इसको किस तरीके से रहे हैं, हमारी जो स्टडी स्टार्ट हुई है इसके बारे में वो शुरू ही कुछ आपके ग्रासलैंड के नाम से हुई है, ग्रासलैंड से यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो ग्रासेस जो है आपके स्टेपी टाइप में प्रैक्टिकली क्या होगा, आपका ग्रासेस ही देखने को मिलेंगी, एक ट्री लेस ग्रासलैंड्स हैं ये, मतलब ट्रीज वहां पे हैं ही नहीं किसी भी तरीके से, अवेलेबिलिटी ऑफ ट्रीज जो है देखने को नहीं मिल जाती। ग्रासेस हैं, वो ग्रासेस भी क्या होंगे, क्योंकि टेम्परेचर देखो काफी एक्सट्रीम है, minus four five minus four degree Fahrenheit is not a कोई मजाक नहीं है, ये बहुत लो टेम्परेचर है। तो मतलब यहाँ पे जो ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा ग्रासेस की नहीं होती, आपकी ग्रासेस जो है वो शॉर्टर ग्रासेस होती हैं। अब एक और चीज़ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताना चाहूँगा कि ग्रासेस की जो लेंथ है ना उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू पे भी डिपेंड करती है। मतलब अगर ग्रासेस की लेंथ ज़्यादा है, ठीक है, लेट्स से कि ग्रासेस की लेंथ जो है वो ज़्यादा है, उस केस में मुझे पता लगता है कि ग्रासेस की लेंथ ज़्यादा होने की वजह से आपकी न्यूट्रिशनल कैपेबिलिटीज जो है वो उनकी खत्म हो जाती है। अगर ग्रासेस की लेंथ शॉर्ट है तो उस केस में वो ग्रासेस न्यूट्रिशियस होती हैं। ये हमेशा याद रखना कि ग्रासेस की लेंथ अगर शॉर्ट है तो वो न्यूट्रिशियस होगी, अगर ग्रासेस की लेंथ ज़्यादा है तो वो न्यूट्रिशियस नहीं होती। तो मतलब यहाँ पे जो ग्रासेस हैं उनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू कंपेयर टू आपके सवाना रीजन के काफ़ी अच्छी होती है, वो ठीक ठाक रहती है। ट्रीज की बात करेंगे तो हमें पता है कि पॉलवर्ड जाएंगे तो इंक्रीज इन द प्रेसिपिटेशन हो सकता है, वो थोड़ा सा क्या होगा एक ट्रांजिशनल वुडी करेक्टर को शो कर सकता है। अदरवाइज यहाँ पे जो ग्रासेस हैं, पेम्पास लगाओ या फिर आप पैरियरीज लगाओ, वो एक ट्री लेस ग्रासेस जो है वो देखने को मिल जाते हैं। अब ट्री लेस ग्रासेस हैं तो ऑब्वियस सी बात है भाई आपका कल्टीवेशन तो बनता ही है, एग्रीकल्चर के लिए तो हम एटलीस्ट उसको यूज कर ही सकते हैं। तो ये जो आपका रीजन है वो कल्टीवेटेड रीजन है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, व्हीट फार्म्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं, जैसे पैरियरीज जो है वो बड़े बड़े व्हीट फार्म्स हैं। आपका काफ़ी ज़्यादा व्हीट जो वर्ल्ड का प्रोडक्शन होता है वो पैरियरीज के अंदर देखने को मिलता है, मतलब prairies are dominating wheat farms of the world. दूसरा यहाँ पे क्या होता है, प्रॉब्लम बस ये है कि देखो जब एक्सट्रीम टेम्परेचर आता है तो यहाँ पे स्नोफॉल वो भी ज़्यादा होता है, विंड की स्पीड भी ज़्यादा होती है, दैट्स वाई एग्रीकल्चर जो है उस केस में डेटोरेटिंग हो जाता है। बात रही एनिमल्स की, तो मैं ये बोलूँगा कि यहाँ पे एनिमल की जो डाइवर्सिटी है वो बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है। हॉर्सेस काफ़ी कॉमन है, इवन आपका जो पोलो का गेम आप देखते हो ना, जिसपे कि हॉर्स पे बैठ के वो खेलते रहते हैं, वो इन्हीं ग्रासलैंड्स के अंदर खेला जाता है, यहीं ग्रासलैंड के अंदर काफ़ी पॉपुलर होता है। तो मतलब ये हुआ कि हॉर्सेस जो हैं वो यहाँ पे काफ़ी पॉपुलर हैं, अदरवाइज एनिमल डाइवर्सिटी बहुत कम ही इस रीजन में देखने को मिलती है। लेकिन अब आपको एक और चीज़ तो पता, एक चीज़ तो पता लग ही गई होगी कि सर ग्रासेस हैं, ग्रासलैंड्स हैं, तो मतलब ये हुआ कि ट्रीज तो है नहीं यहाँ पे। दूसरा आप एरिया देखो इसका, अगर मैं पेरियरीज की बात कर रहा हूँ, अगर मैं स्टेपीज की बात कर रहा हूँ, तो एरिया अगर आप देखोगे तो आपको पता लगेगा ये वो कंट्रीज है जहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी भी कोई ज़्यादा नहीं है। मतलब पॉपुलेशन क्योंकि हार्श हार्श कंडीशन है, टेम्परेचर एक्सट्रीमिटी है, हार्श कंडीशंस है, तो ऑटोमेटिक सी बात है पॉपुलेशन ज़्यादा नहीं होती। इसलिए पर पर्सन जो लैंड होल्डिंग कैपेबिलिटीज है, जो कैपेसिटी है इनकी बहुत ज़्यादा होती है। लैंड होल्डिंग कैपेसिटी जो है इन लोगों की काफ़ी ज़्यादा होती है, पर पर्सन काफ़ी ज़्यादा लैंड जो है एक बंदे के अंदर होती है, ऑक्यूपाई करता है। मतलब जब एग्रीकल्चरल एक्टिविटी वो करते हैं तो उनकी जो ऑक्यूपेशनल लैंड है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात करें तो मुझे पता लगता है तो नोमैडिक हर्डिंग के बारे में पता लगता है कि यहाँ पे क्या होता है, आपका माइग्रेटरी एनिमल्स होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पे जाते रहते हैं और आपका क्या होगा, मीट के लिए, मिल्क के लिए, इसके लिए स्पेसिफिकली आपके एनिमल्स को यूज किया जाता है। तो यहाँ पे क्योंकि ग्रासलैंड इतने ज़्यादा बड़े होते हैं कि people doesn't care about animals की कहीं भी घूमते रहेंगे, कैसे भी खाते रहेंगे, ग्रासलैंड्स जो है वो न्यूट्रिशियस भी ठीक है, मतलब न्यूट्रिशन की वैल्यू जो है in comparison to long grasses तो ठीक ठाक है, तो मतलब यहाँ पे इनके लिए एनिमल्स के लिए अच्छा होता है। एक्सटेंसिव मैकेनाइजेशन यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब एक चीज सोचो आप यार, जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे क्या होगा, अराउंड 600 से लेके 40,000 एकड़ पर पर्सन इतनी ज्यादा लैंड होती है। अब आप कंपैरिजन कर पा रहे होगे कि इंडिया में तो लैंड के नाम पे कुछ होता ही नहीं है सर। इंडिया में तो एक दीवार पे अगर छत भी रख ली तो भी झगड़े हो जाते हैं, यहाँ पे लैंड इतना बड़ा है, इतना बड़ा लैंड होने की वजह से फार्मर्स जो हैं वो मशीन का यूज करना ही पड़ेगा उनको, they doesn't have any other option, उनको मैकेनाइजेशन करना ही पड़ेगा। तो एक्सटेंसिव मैकेनाइजेशन से व्हीट कल्टीवेशन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब एक्सटेंसिव मैकेनाइजेशन होगा तो आप ये बताओ, एक बंदा क्या इतनी बड़ी लैंड की केयर कर पाएगा? नॉट पॉसिबल. कैसे कर पाएगा यार, इतनी बड़ी लैंड और एक पर्सन की केयर के अंडर अगर रहेगी तो वो उसकी केयर नहीं कर पाएगा। अगर केयर नहीं कर पाएगा तो डेफिनेटली मुझे क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे जो यील्ड है वो काफी कम होती है, पर एकड़ जो आउटकम है यहाँ पे वो काफी लो होती है। बट पर पर्सन अगर यील्ड की बात करूं, क्योंकि पर्सन के पास तो लैंड बहुत है, वो बहुत हाई होती है। तो मतलब यहाँ पे बात ये हुई कि यहाँ पे फार्मर्स जो हैं वो काफ़ी रिच फार्मर्स हैं। भाई इतनी ज़्यादा लैंड है, थोड़ा थोड़ा भी वीट अगर प्रोड्यूस किया तो भी उनके पास में काफ़ी सारा पैसा होता है। फार्मर्स जो हैं वो काफ़ी रिच फार्मर्स यहाँ पे होते हैं और ये आपका वीट एक्सपोर्ट करने में काफ़ी ज़्यादा अव्वल पैमाने पे माने जाते हैं, क्योंकि इनका जो एक्सपोर्ट है वो काफ़ी ज़्यादा इसलिए क्योंकि प्रोडक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा है। भाई लैंड मास जो है पर कैपिटा वो काफ़ी ज़्यादा है, तो ऑटोमेटिकली प्रोडक्शन भी ज़्यादा है। लेकिन अगर मैं पर एकड़ यील्ड की बात करता हूँ तो वो बहुत कम है, क्योंकि इतनी केयर वहाँ पे नहीं कर पाते हैं।
नेक्स्ट है पेस्टोरल फार्मिंग की बात करते हैं तो देखो क्या हुआ था यार, पेस्टोरल फार्मिंग पहले ज़्यादा नहीं करते थे, लेकिन जैसे ही रेफ्रिजरेटर्स आए, क्योंकि यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अगर ये पेस्टोरल फार्मिंग करेंगे तो भी तो चीज़ों को फ्रीज करके ही तो एक्सपोर्ट कर पाएंगे, और फ्रीज करने के लिए मुझे क्या चाहिए, रेफ्रिजरेटर्स चाहिए। तो शिप्स के अंदर जब रेफ्रिजरेटर आए, जब टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हुआ, जब साइंस ने आगे अपने कदम बढ़ाए, उसके बाद में हमें ये देखने को मिला कि in these areas pastoral farming को प्रमोट किया गया। प्रमोशन में हमें यही पता लगा कि आपके ये जो एरियाज हैं यहाँ पे पेस्टोरल फार्मिंग अब काफ़ी अच्छी होती है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो काफ़ी अच्छी है, मीट इंडस्ट्री, डेयरी इंडस्ट्री ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। पेस्टोरल इंडस्ट्री जो है मैं ये बोलूँगा इवन द पेम्पास जो आपके ग्रासलैंड है वहाँ पे काफ़ी अच्छी पेस्टोरल इंडस्ट्री जो है वो डेवलप होती है। एक लोगों का जो साइड इनकम मैं बोलूँगा तो वो साइड इनकम की तरह पेस्टोरल इंडस्ट्री को, पेस्टोरल फार्मिंग को लोग यूज करते हैं, डोमिनेंटली, प्रीडोमिनेंटली वहाँ पे यूटिलाइजेशन इनका होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि देखो कुछ एरियाज हमारे पास ऐसे हैं जो पेस्टोरल फार्मिंग के अंदर काफ़ी ज़्यादा हैं, और इवन आपके जो ग्रासलैंड्स हैं ना, अभी उस ग्रासलैंड्स को हम ज़्यादा से ज़्यादा एग्रीकल्चर लैंड में कन्वर्ट कर रहे हैं। बट फॉर्चुनेट या अनफॉर्चुनेट इनफ हम बोलेंगे कि यहाँ पे लैंड मास इतना ज़्यादा है लोगों के पास में, इतना ज़्यादा लैंड मास है लोगों के पास में कि they doesn't have need to exploit any more land. जैसे आपने सुना होगा ना कि आप अपने बचपन में सुनते होंगे कि आपके दादाजी ये कहा करते थे कि हमने इतने सारे फॉरेस्ट को काट के फिर अपने खेत बनाए, फिर एग्रीकल्चर करना शुरू किया। कोई आता था ऐसे ही दे देते थे उसको, क्योंकि उस टाइम पे पॉपुलेशन कम थी, लेकिन स्टिल हमारे पास लैंड स्कैर्सिटी थी। बट यहाँ पे वो लैंड स्कैर्सिटी बिल्कुल भी नहीं है। They doesn't have any mean. अगर वो किसी को एक एकड़ लैंड दे भी दे तो हार्डली यार फोर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एकड़, इतनी ज़्यादा लैंड, मतलब हार्डली उनको कोई फर्क पड़ता है कि उसको कितनी लैंड एक पर्सन के पास में। तो पर एकड़ जो है कैपेसिटी बहुत कम है, यील्ड बहुत कम है, लेकिन पर पर्सन जो यील्ड है वो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाती है, right. So that is your chapter. अब एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूंगा। कल मतलब थर्टीथ दिसंबर को, थर्टीथ नवंबर को आपका बैच study iq का स्टार्ट हो चुका है, आपका ओरिएंटेशन क्लास हो चुका है, but still you can take admission in this batch by using the code Kapil live. You will be getting it at a price of eighteen triple nine only. Important चीज ये है कि ये बैच में एडमिशन आपका टेंथ ऑफ दिसंबर से क्लोज हो जाएंगे। एडमिशन क्लोज होने से पहले और प्लस में यार क्लोजिंग डेट को आप छोड़ो, मैं ये बोलना चाहता हूँ कि why you are giving loss to yourself. मतलब आपकी क्लासेस जब स्टार्ट हुई हैं, एक ओरिएंटेशन क्लास ही हुआ है अभी तो, तो स्टिल आप एडमिशन ले सकते हैं। Take admission and start your journey. All the very best, take care. हाँ, दूसरा एक और इंपॉर्टेंट चीज, आपकी जो एनसीईआरटी का फाउंडेशन बैच है, जो मतलब अपनी बेस को ग्रूम करने के लिए अगर आप एनसीईआरटी को करना चाहते हैं तो आपका फिफ्थ दिसंबर से बैच स्टार्ट हो रहा है। कपिल लाइव का कोड यूज करेंगे तो आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज में इसमें एडमिशन मिलेगा। हंड्रेड डेज के अंदर आपकी एनसीईआरटी जो है यहाँ पे वो पूरी करवाई जाएगी। वीडियो के लिंक अदर अपडेट के लिए Kapil Bhardwaj official Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। मुझसे बात करनी है तो Kapil dot Bhardwaj twenty twenty two मेरा इंस्टा हैंडल, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। All the very best, take care, bye bye.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।